हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Alaukik Pandey और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आज फिर हूं मैं आपके साथ और आपसे करनी है कुछ बात, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो 12th Commerce के लिए है। वैसे तो मैं भी एक कॉमर्स स्टूडेंट हूँ, लेकिन आज का ये वीडियो इसी टॉपिक पर है। दोस्तों जब हम 12th class में जाते हैं या 12th का एग्ज़ाम देकर आते हैं तो हम घर बैठकर सोचते हैं कि अब 12th के बाद क्या करना है। हालांकि कुछ लोग पहले दूसरे से ही प्लानिंग कर लेते हैं कि अब क्या करना है भाई। ऊपर से पेरेंट्स और रिश्तेदार हाथ धोकर पीछे पड़ जाते हैं, यार बेटा 12वीं के बाद क्या करना है, और हमारे पास बताने के लिए कोई जवाब ही नहीं होता। और कई बार हमें किसी भी कोर्स का नाम लेकर अपनी जान या पीछा छुड़ाना पड़ जाता है। ये तो अक्सर सबके साथ होता है जहाँ तक मुझे लगता है। दोस्तों वैसे तो कॉमर्स में बहुत से तरीक़ों से करियर बनाया जा सकता है। हम भी बहुत बार सोचते हैं कि कौन सी जॉब हमारे लिए अच्छी होगी, यार कुछ जॉब समझ में ही नहीं आता। 12th के बाद किस फील्ड में हाथ आजमाना चाहिए, इस तरह के बहुत से सवाल हमारे दिमाग में आते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपकी यही परेशानी दूर करने वाला हूं और इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि 12th के बाद क्या करें और किसमें आपको ज़्यादा स्कोप मिलेगा, जल्दी करियर कैसे बना सकते हैं, सब कुछ आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कभी भी ऐसे फील्ड में मत जाओ यार जहां आपका मन नहीं लगता हो, वरना आप उस फील्ड में कभी सक्सेस नहीं हो पाओगे। सही कर रहा हूँ यार, सही कर रहा हूँ। दोस्तों अब आप यही सोच रहे होंगे कि आखिर मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने क्या वाला हूँ, तो आप लोगों को ज़्यादा इंतज़ार न कराते हुए इस वीडियो के बारे में कुछ बता देता हूं। दोस्तों आप सभी को इस वीडियो में कॉमर्स के बारे में जानने को मिलेगा। मैं आप लोगों को इस वीडियो में 12th के बाद कौन सा कोर्स करें वो भी बताऊंगा। साथ ही मैं कोशिश करूंगा कि आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूं, और अगर ना क्लियर कर पाऊँ मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है, हो सकता है मैं आपको कुछ सोल्यूशन दे सकूँ। तो चलिए इस वीडियो को इसी के साथ साथ आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों अगर आप एक बिजनेसमैन बनना चाहते हैं तब भी Commerce stream आपके लिए मददगार साबित होगा। दोस्तों फाइनेंस और अकाउंट सेक्टर में अगर आप जॉब करना चाहते हैं तब भी Commerce stream आपके लिए एक बढ़िया है। दोस्तों कॉमर्स से पढ़ा हुआ स्टूडेंट किसी भी बिजनेस में अपना करियर बना सकता है, लेकिन मैं आपको कॉमर्स स्टूडेंट के लिए वही करियर ऑप्शन बताने जा रहा हूं जो आपके भविष्य के लिए अच्छा होगा। दोस्तों पहला है BBA। दोस्तों BBA का full form bachelor of business administration under graduate degree होता है। दोस्तों ये बहुत पॉपुलर है इंडिया में। अगर आप बिजनेस में अपना करियर बनाना चाहते हो तो BBA आपके लिए ही बनी है। इसे पूरा करने के लिए आपको 3 साल तक का वक्त लग सकता है। और अगर आप बाद में एमबीए करना चाहते हो तब भी एमबीए BBA के बाद करने में आपका फ़ायदा होगा। दोस्तों अगर आप BBA के बारे में और भी जानना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जिससे आप जान सकते हैं BBA के बारे में और भी चीज़ें और भी जानकारी कलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको BBA में इंटरेस्ट आ रहा है तो जल्दी से जाकर मेरे वीडियो को लाइक करो यार। दूसरा है B-Com। दोस्तों B-Com का फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ Commerce और इसे हम बीसीए नाम से भी जानते हैं। यह भी उन लोगों के लिए बनी है जो बिजनेस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं। इस कोर्स को करने में भी तीन साल का वक्त लगता है। B-Com पूरा करने के बाद अगर आप एमबीए करते हो आपके लिए फ़ायदे की बात है। और अगर आप कोई इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसके बारे में बहुत सी जानकारी कलेक्ट कर सकते हो। दोस्तों थर्ड है BMS। दोस्तों BMS का फुल फॉर्म होता है bachelor degree of management studies. दोस्तों BMS को पूरा करने में तीन साल तक का समय लगता है। इसे पूरा करने के बाद आपको मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब ऑफर होता है। और अगर आपको BMS में इंटरेस्ट आ रहा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप इसके बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों ज़्यादातर सभी कॉमर्स स्टूडेंट का सपना होता है CA यानी चार्टेड अकाउंटेंट बनने का। हो ना हो आपका भी होगा, लेकिन भाई मेरे CA बनने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना होगा पढ़ने में। तो अगर आप देने के लिए तैयार हो तो CA आप ही के लिए बना यार। दोस्तों CA financial advice, tax planning, bank auditing और बिजनेस अकाउंटिंग जैसे काम करता है। और तो और चार्टेड अकाउंटेंट बनने के बाद आपको अच्छी सैलरी भी मिलती है। और CA का एक और फ़ायदा होता है कि आपको जॉब के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ता, क्योंकि जॉब खुद चलकर आपके पास आता है यार। और अगर आपको CA की ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप CA के बारे में और भी जानकारी कलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है मेरी दी गई जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी, और अगर मुझसे कुछ बताना छूट गया हो तो कमेंट करो, मैं आपके सवालों का जवाब देने में की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आपको जानना है 12th के बाद साइंस और आर्ट वाले क्या करें तो मुझे कमेंट करो, जिसकी कमेंट ज़्यादा आएगी मैं उसकी वीडियो सबसे पहले लेकर आऊँगा। और आप तो जानते हो यार कि मैं शुरुआत में कुछ बोलता नहीं, लेकिन अभी बोल रहा हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नहीं तो ऐसी बहुत सी जानकारी आपके हाथ से निकल जाएगी और मैं नहीं चाहता कि आपके हाथ से कोई जानकारी निकले। तो फटाफट जाके सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को और बेल का आइकन दबाना मत भूलना, नहीं तो आपको व्हाट्सएप की तरह नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगी कि मैंने एक नई वीडियो डाल दी है। तो इसीलिए फटाफट जाके सब्सक्राइब करो, उसके बाजू में बेल का आइकन दिखेगा, उस पर क्लिक करो और आपका काम ख़त्म। और बाय बाय, फिर मिलूँगा अगले वीडियो में अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो।